hello दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel technical Jishan में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप Photo Se Pdf File kaise bana सकते हैं। आपके पास एक photo हो, दस photo हो या आपके पास पचास photo हो, आप सभी photo की एक pdf file बना सकते हैं। और ये कैसे करना है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है image to pdf converter. जैसे ही आप सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारी ऐप्स मिलेंगी, लेकिन आपको ये वाली ऐप को डाउनलोड करना है क्योंकि ये जो ऐप है वो सिर्फ वन एम बी की ऐप है, तो आपको इसी वाली ऐप को डाउनलोड करना है। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। डाउनलोड करने के बाद आपको इस ऐप को ओपन कर लेना है। यहाँ पर आपको इस परमिशन को अलाउ कर देना है। यहाँ पर से अलाउ कर दीजिए और यहाँ पर आपको बैक कर देना है। आपके मोबाइल में जितनी भी pdf file होंगी वे सभी आपको यहाँ पर दिखाई देंगी। तो यहाँ पर से आपको क्या करना है, नीचे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, कैमरा और यहाँ पर गैलरी। तो यहाँ पर आपको गैलरी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। आपके मोबाइल में जितने भी फोटोज़ होंगे वो यहाँ पर आ जाएंगे। तो यहाँ पर से आप जितने भी photo की pdf file बनाना चाहते हैं वो सिलेक्ट कर लीजिए। जैसे कि एक की बनाना चाहते हैं एक सिलेक्ट कर लीजिए, दो, तीन या जितने भी आप सिलेक्ट करना चाहते हैं उसको सिलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पर से ये देखिए मैंने पंद्रह photo सिलेक्ट कर लिए हैं। उसके बाद में आपको यहाँ पर से सिलेक्ट पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर से ये देखिए इंपोर्टिंग हो रहे हैं इस ऐप में ये सारे पंद्रह photo. तो यहाँ पर से आपको थोड़ा वेट कर लेना है। सभी photo देखिए यहाँ पर आ चुके हैं। अब अगर आपको photo को चेंजेस करना है, जैसे कि इस वाले photo को आपको यहाँ पर लेकर जाना है, तो आपको ये जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है यहाँ पर इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस वाले photo को अगर आपको ऊपर लेकर जाना है तो यहाँ से पकड़ कर आप इस तरह से ऊपर लेकर जा सकते हैं, इनको एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर से सभी photo को एडजस्ट करने के बाद आपको डन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको नीचे कन्वर्ट टू pdf पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर से आप इस pdf file का जो भी नाम देना चाहते हैं वो यहाँ पर से नाम दे दीजिए। जैसे कि यहाँ पर मैं दे देता हूँ डॉक्यूमेंट्स। उसके बाद में आपको यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर ये देखिए कन्वर्टिंग हो रहा है और ये कन्वर्ट हो चुका है। यहाँ पर आप इसे कैंसिल कर दीजिए एंड यहाँ पर से ये जो pdf file है वो आपकी फाइल मैनेजर में सेव हो चुकी है। अब ये कहाँ पर सेव हुई है वो भी मैं आपको यहाँ पर से दिखा देता हूँ। तो आपको अपने फाइल मैनेजर में जाना है और फाइल मैनेजर में जाने के बाद यहाँ पर आपको एक फोल्डर मिलेगा वन एम बी कन्वर्टर। तो आप इस फोल्डर को जैसे ही ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको ये जो डॉक्यूमेंट्स है यहाँ पर से जो हमने pdf file बनाई है वो यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएगी। तो यहाँ पर से मैं आपको एक बार ओपन करके भी दिखा देता हूँ। तो ये देखिए जो pdf file है वो यहाँ पर से बन चुकी है, पूरे पंद्रह photo इसमें यहाँ पर आ चुके हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप अपने एक photo या दस photo या पचास photo की pdf file बना सकते हैं।